ये समझ नहीं आ रहा कि परदर्शन किस बात को लेकर चल रहा है। परदर्शन का कोई कारण होना चाहिए। जिस दिन हत्या हुई है उसके अगले 24 गहंटे के भीतर जो हत्या करने वाले हत्यारे थे उनको और उनके परिवार के सबीस दस्तों को जेल की सलाखों के पीछे बेज़ दिया। और पांच दिन बाद भारतिय जन्ता पार्टी के युवा मोर्चा जाकर वाँ आगजनी की घटनाएं करते हैं। उनके घरों को जला देते हैं। फिर भी ये समझ नहीं आया कि ये परदर्शन किस चीज के लिए है। जैराम ठाकर जी ने कहा कि हम NIA की इन्वेस्टिकेशन करना चाहते हैं। हमने कहा हम उसका भी स्वागत करते हैं। जब जो अपरादी है, जो अपरादी वो जेल की सलाखों के बीच में हैं तो ये किस चीज का परदर्शन कर रहे हैं। दूसरी बात, मुझे बड़े पूरो मुख्या मंत्री रहे हैं। बिंदल जी भारती जन्ता पार्टी के अध्यक्ष है। आप देख रहे हैं कि कल पुलीस के अधिकारी बोल रहे हैं आप जाओ। आप 1144 लगी है, आप जानते हैं कि उसमें 5-5-10-10 आदमी करके जा सकते हैं। तो आप जाइए, रोका किसी ने नहीं है। अब 1144 में 2-500 का मौब नहीं जा सकते हैं। कठे चले हैं ये कहा, फिर भी वो नहीं है। आज इस मुद्धे को जिसमें अपरादी जेलों की सलाखों के पीछे, ये पहला अंदोलन मैंने हिंदूस्तान के इतियास में पहली वार देखा, जिसमें अपरादी सलाखों के पीछे और भारतिये जनता पार्टी तब अंदोलन कर रही है। तो मेरा ये मानना है कि अगर आपको अपनी रालनिती को रोटियां सेकनी ही हैं और अपनी रालनिती को करना ही हैं तो आप किसी और मुद्धे पर अंदोलन कीजिए। अगर अपरादी नहीं पकड़ा जाता तो भी भारतिय जंतापार्टी का अंदोलन हम मालने ते सही है उनके तो परिवार की बेटियों को भी हमने अरेस्ट करके रखा है सारा परिवार छोटा सबको हमने अरेस्ट करके रखा है क्योंकि जो भी इस अपराद में समलीत है वो च तोड़ा सा आप सबर रखिए आप लोगों अभी ठीक है 24 का अलेक्शन आपने लड़ना है और जीतना